Hare Krishna. ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्री कृष्ण जन्माष्टमी कथा के पहले दिवस पे आप सबका स्वागत है। हम ये कथा करेंगे भगवान श्री कृष्ण के जन्म के लीला के ऊपर। ये श्रील व्यासदेव जी का श्रीमद् भागवत पुराण दशम स्कंद से है। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानांजनशलाकय चक्षु उन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। नमः ॐ विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्णा चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। Hare Krishna. तो आज बच्चों को पता है स्कूल में जो फिजिक्स सब्जेक्ट पढ़ते हैं, इज़ाक न्यूटन का नाम काफ़ी प्रचलित है। न्यूटन, जिन्होंने थ्री लॉज ऑफ मोशन बनाए थे। तो न्यूटन जगह जगह जाकर सेमिनार देते थे अलग अलग यूनिवर्सिटी में। तो ऐसे ही एक यूनिवर्सिटी में उन्होंने सेमिनार दिया और सेमिनार के बाद उस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को, टीचर को मिल रहे थे। तो एक फिजिक्स का प्रोफेसर था, वो न्यूटन से बातचीत करने के लिए आया। बातचीत के दौरान न्यूटन ने भगवान के बारे में बात किया। न्यूटन एक आस्तिक व्यक्ति था, भगवान के अस्तित्व को मानता था, इतना बड़ा वैज्ञानिक है, और वो भगवान को लॉर्ड यूनिवर्स कहता था, जिसको हम जगन्नाथ कहते हैं, जग के नाथ, लॉर्ड यूनिवर्स।
तो जब न्यूटन ने भगवान लॉर्ड यूनिवर्स की बात की तो वो फिजिक्स का प्रोफेसर हंसा और उसने न्यूटन को कहा कि हम तो विज्ञान के युग में जी रहे हैं, भगवान तो कोई होता ही नहीं है। आप भगवान की बात कर रहे हैं, लॉर्ड यूनिवर्स की बात कर रहे हैं, क्योंकि वो फिजिक्स प्रोफेसर नास्तिक था। तो न्यूटन ने उस प्रोफेसर को कहा कि आज शाम को मेरा कहीं और अपॉइंटमेंट है, मैं व्यस्त हूँ, अभी बात नहीं कर सकता हूँ ज़्यादा, क्यों ना हम कल सुबह नाश्ते के ऊपर लेबोरेटरी में, मेरे लेबोरेटरी में मिलें। तो वो प्रोफेसर बहुत खुश हो गया कि न्यूटन ने मुझे अपने प्रयोगशाला, अपने लेबोरेटरी में न्योता दिया। तो दूसरे दिन सुबह वो प्रोफेसर न्यूटन की प्रयोगशाला में गया उसे मिलने के लिए। वहाँ पर दोनों बैठकर नाश्ता खा रहे थे और बातचीत कर रहे थे कि उस प्रोफेसर ने देखा उस बड़ी प्रयोगशाला के कोने में एक टेबल के ऊपर ये जो सोलार सिस्टम है, नौ ग्रह है, उसका एक मॉडल रखा हुआ था, बहुत सुंदर सा, बीच में छोटे छोटे बॉल थे, सूर्य और अलग अलग ग्रह थे, Mars, Earth, Mercury, Jupiter, Uranus, Saturn, Pluto, Venus, बहुत सुंदर। तो वो प्रोफेसर आकर्षित हो गया और उसने कहा, वाह न्यूटन, ये इतना अच्छा मॉडल किसने बनाया, इतना खूबसूरत मॉडल। तो न्यूटन ने कहा कि कल रात को जब मैं लेबोरेटरी लॉक किया तो इस टेबल के ऊपर कुछ पेंट और कुछ लकड़ी पड़ा था। आज सुबह जब मैं लेबोरेटरी खोला तो ये मॉडल था, तो किसी ने बनाया नहीं, ये अपने आप आ गया, बाय चांस हो गया। तो प्रोफेसर हंसा और कहा, न्यूटन आप मुझे मूर्ख समझते हो, इतना सुंदर first class model solar system का, नौ ग्रहों का, अपने आप नहीं आ सकता सूर्यमंडल का, जरूर ये किसी ने बनाया है। This cannot come by chance. तो न्यूटन ने कहा कि जब ये मॉडल अपने आप नहीं बन सकता, कोई बनाने वाला चाहिए, तो वो जो असली सोलार सिस्टम है, सूर्य, चंद्रमा, तारे, ग्रह है, क्या वो अपने आप बन गए? उसको भी तो कोई बनाने वाला चाहिए, और वही है भगवान, लॉर्ड यूनिवर्स। तो न्यूटन समझाते हैं हमें कि भगवान होते हैं, ये पूरी दुनिया बनाने वाला कोई है।
जैसे अगर आप एक बहुत खूबसूरत पेंटिंग देखेंगे गुलाब के फूल का और आपको पसंद आएगा, तो आप क्या पूछेंगे? ये फूल का पेंटिंग किसने बनाया? Who is the painter? तो अगर फूल का पेंटिंग बनाने वाला कोई है तो क्या असली फूल बनाने वाला कोई नहीं है? वो भी तो कोई होना चाहिए। तो उन्हीं को भगवान कहते हैं, कृष्ण कहते हैं, राम कहते हैं, अल्लाह कहते हैं, क्राइस्ट कहते हैं, फादर इन हेवन कहते हैं, जेहोवा कहते हैं, ऊपर वाला कहते हैं, परमेश्वर कहते हैं, परमात्मा कहते हैं। अलग अलग नाम है। मालिक कहते हैं, स्वामी कहते हैं, पिता कहते हैं, परम पिता कहते हैं, परम परमेश्वर कहते हैं, लेकिन है तो उन्हीं की हम कथा कर रहे हैं। श्रीमद् भागवतम में उनको कृष्णा कहते हैं, उन्हीं की हम कथा कर रहे हैं। ऐसे तो भगवान कृष्ण जन्म नहीं लेते हैं, लेकिन फिर भी उनका जन्माष्टमी का कथा हो रहा है। बहुत अद्भुत बात है जिसका हम आगे चर्चा करेंगे। तो श्रीमद् भागवतम में भगवान के लिए बताया गया है परम सत्य, एब्सोल्यूट ट्रुथ, समम बोनम, जन्म आदि अस्य यतः। कौन है भगवान, कौन है परम सत्य? वह व्यक्ति जिसे सब कुछ आता हो। जो भी हम सृष्टि में देखते हैं या जिसका भी जानकारी है हमारे पास, या हमारे पास जानकारी नहीं है लेकिन वो वस्तु है, जो भी कुछ है वो सब एक सोर्स से आता है, एक जगह से आता है, वो है भगवान कृष्ण। श्रील व्यासदेव के पिता है पराशर मुनि, बहुत बड़े विद्वान हैं। उन्होंने लिखा है कि ये भगवान शब्द का मतलब क्या है। भगवान, भग मतलब ऑप्युलेंस, ऐश्वर्य, वान मतलब पजेसर, जिसके पास है। तो भगवान मतलब वो व्यक्ति जिसके पास सब ऐश्वर्य सौ टक्का है, पूर्ण तरीके से है, उसी को भगवान कहते हैं। ऑप्युलेंस या ऐश्वर्य वो चीजें हैं जिससे हम किसी के प्रति आकर्षित होते हैं, ऑल अट्रैक्टिव। तो पराशर मुनि ने बताया छह भग है, छह ऐश्वर्य है जो एक व्यक्ति के पास हो सकते हैं।
कौन से छह ऐश्वर्य? ब्यूटी, वेल्थ, स्ट्रेंथ, इंटेलिजेंस या नॉलेज, फेम, फेमस, रिनंसिएशन। सुंदरता और धनवान, बलवान, बुद्धिमान, यशवान और त्यागी, ये छह ऐश्वर्य है। वापिस, पहला सुंदरता, दूसरा धनवान, तीसरा बलवान, चौथा ज्ञानवान या बुद्धिमान, पांचवा यशवान जिसके पास यश होता है, और छठा त्यागी, वैरागी। किसी व्यक्ति के पास अगर धन है तो वो आकर्षित करता है हमें, हम उसके तरफ आकर्षित हो जाते हैं। कोई सुंदर है तो हम आकर्षित हो जाते हैं, किसी के पास बल है तो हम आकर्षित हो जाते हैं, किसी के पास बुद्धि है तो हम आकर्षित हो जाते हैं, कोई फेमस है, यश है, नाम ज़्यादा है उसका दुनिया में तो हम आकर्षित हो जाते हैं। और कोई वैरागी साधु है, सब कुछ छोड़कर जंगल में रहता है तो हम आकर्षित हो जाते हैं। तो ये छह ऐश्वर्य है। तो पराशर मुनि कहता है वही व्यक्ति भगवान है जिसके पास ये छह ऐश्वर्य है, सौ टक्का, मतलब उसके पास सौ टक्का धन है, सौ टक्का सुंदरता है, हंड्रेड परसेंट सौ टक्का बुद्धि है, सौ टक्का बल है, सौ टक्का यश है और सौ टक्का वैरागी है। वही व्यक्ति भगवान है। और पूरे इतिहास में हम देखें तो सिर्फ एक कृष्ण है जो इस बात पे खरे उतरते हैं। कृष्ण के पास छह ऐश्वर्य है, सौ टक्का। पहला तो धन, धनवान। कृष्ण के कितनी सारी रानियां हैं, वो सब लक्ष्मी है, लक्ष्मी देवी उनकी पत्नी है, माता रुक्मिणी, सत्यभामा। तो जिसकी लक्ष्मी पत्नी है वो तो धनवान ही है। तो कृष्ण सौ टक्का धनवान है, सौ टक्का सुंदरता है, श्याम सुंदर। कृष्ण जब वृंदावन में लीला करते थे तो गोपियां तो आकर्षित होती ही थी, सब ब्रजवासी, गाय, मोर, यमुना का पानी, पेड़ पौधे, बंदर, सब लोग उनकी तरफ आकर्षित हो जाते थे। देवी देवता भी आकर्षित हो जाते, ब्रह्मा शिव भी आकर्षित हो जाते थे, श्याम सुंदर।
तो सौ टक्का सुंदर है, सौ टक्का बलवान है। जब तीन दिन के थे तो उन्होंने पूतना को मारा, और सात साल के थे तो बाएं हाथ के एक छोटी सी उंगली पे सात दिन रात लगातार बड़ा गोवर्धन पर्वत उठाया और कोई तकलीफ नहीं हुआ उनको। ये उनका बल है। और बुद्धि तो ऐसे है कि भगवत गीता उन्होंने दिया, युद्ध के मैदान में अर्जुन के साथ प्रश्न उत्तर किया और वो ग्रंथ बन गया। पाँच हजार साल से और ऐसा कोई किताब है जो करोड़ों लोग पढ़ रहे हैं और अभी भी उसका फायदा उठा रहे हैं। और यश, इतना यश है कि हर देश में भक्त हैं उनके, सब लोग उनको जानते हैं, लोग उनके ऊपर फिल्म बनाते हैं, लोग उनके ऊपर किताब लिखते हैं, लोग उनके ऊपर कविता लिखते हैं, लोग उनके ऊपर ड्रामा करते हैं, लोग उनके ऊपर डांस करते हैं। जो नास्तिक हैं वो भी उनके बारे में बात करते हैं कि वो नहीं है और उसके ऊपर किताब लिखते हैं। ये उनका यश है। और त्यागी, पूरी दुनिया उन्होंने बनाई, उनकी है, मालिक है वो, लेकिन उन्होंने त्याग कर दिया, छोड़ दिया कि आप लोग जो करना है करो। ये उनका त्याग है। तो कृष्ण ही एक हैं जिनको भगवान बोल सकते हैं। आप भगवत गीता पढ़ोगे तो भगवत गीता व्यासदेव जी ने लिखा है, और कोई भी किताब हम पढ़ते हैं तो उसके लेखक उस किताब के कैरेक्टर्स या पात्रों के बारे में इंट्रोडक्शन देते हैं, भूमिका देते हैं। जैसे विलियम शेक्सपियर ने किताब लिखा है रोमियो एंड जूलियट, तो उन्होंने बताया है कि रोमियो एक जवान लड़का है, जूलियट एक जवान खूबसूरत लड़की है। और ये बात हम मानकर जब आगे पढ़ेंगे तो उनका स्टोरी हमको समझेगा, उनकी कहानी हमको सम, समझ जाएगी। तो शेक्सपियर ने जो बताया है वो मानना होगा पात्रों के बारे में। अगर मैं विलियम शेक्सपियर का कहानी पढ़ूंगा कि रोमियो एक लड़का है और सोचूंगा नहीं नहीं ये गलत है, रोमियो एक लड़की है और जूलियट कोई बुढ़िया है, तो क्या मुझे ये कहानी समझेगा? प्रेम कहानी बिल्कुल नहीं समझेगा। तभी समझ में आएगा जब मैं शेक्सपियर ने जैसे पात्रों के बारे में बताया है उसको मैं मानूंगा। उसी तरह व्यासदेव जी ने भगवत गीता में पात्रों के बारे में बताया है। भगवत गीता में चार पात्र हैं जो बातचीत करते हैं। कौन कौन है? धृतराष्ट्र, संजय, अर्जुन और कृष्ण। तो जब धृतराष्ट्र कोई श्लोक बोलते हैं तो व्यासदेव लिखते हैं श्री धृतराष्ट्र उवाच, धृतराष्ट्र ने कहा।
जब संजय कुछ श्लोक बोलते हैं तो लिखते हैं श्री संजय उवाच, संजय ने कहा। जब अर्जुन कुछ श्लोक बोलते हैं तो लिखते हैं श्री अर्जुन उवाच, अर्जुन ने कहा। जब कृष्ण कोई श्लोक बोलते हैं तो व्यासदेव क्या लिखते हैं? श्री कृष्ण उवाच नहीं, वो लिखते हैं श्री भगवान उवाच, भगवान ने कहा। क्यों ऐसा? श्री कृष्ण उवाच क्यों नहीं लिखते हैं? वो भी लिख सकते हैं, लेकिन लिखते हैं श्री भगवान उवाच। वो हमको ये समझा रहे हैं, बता रहे हैं कि ये जो पात्र है कृष्ण है, ये कौन है? भगवान। तो अगर मैं व्यासदेव जी जो लेखक है उनका किताब भगवत गीता पढ़ रहा हूँ और पात्रों को जैसे उन्होंने भूमिका दिया है, इंट्रोडक्शन दिया है, नहीं मानता हूँ तो मुझे वो किताब नहीं समझेगा। इसलिए उसको भगवत गीता कहा है, भगवान का गीत, कृष्ण गीता नहीं कहा है, हालांकि कह सकते हैं। और उसी तरह उसी भगवत गीता में कृष्ण खुद कहते हैं कि मेरे, मैं परम सत्य हूँ, मेरे ऊपर कोई नहीं है, मेरे समान कोई नहीं है, मैं भगवान हूँ। और भगवत गीता सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं कि आप भगवान हैं, आप परम धाम, परम भवान, पवित्रम विभुम, आप साक्षात भगवान हैं। और अर्जुन कहते हैं मैं आपका मित्र हूँ, इसके लिए ये बात नहीं कह रहा हूँ। नारद मुनि भी वही बात कहते हैं, असीत देवल, बाकी सब भक्त लोग, आचार्य लोग, मुनि लोग भी यही बात कहते हैं। श्रीमद् भागवतम में सूत गोस्वामी जब अवतारों की सूची देते हैं, 21 अवतारों की सूची देते हैं, तो उनमें कृष्ण का नाम भी आता है। और आखिर में वो बताते हैं ये जो कृष्ण है वो अवतार नहीं है, वो अवतारी है। कृष्णस्तु भगवान स्वयं, ये बात बताते हैं वो, कृष्णस्तु भगवान स्वयं, कि कृष्ण जो है वो स्वयं भगवान है। ब्रह्मा जी जिन्होंने ये दुनिया बनाई, दुनिया बनाने के पहले उन्होंने कड़ी तपस्या किया और एक किताब लिखा, उसको ब्रह्म संहिता कहते हैं। उसका सबसे मशहूर श्लोक है ईश्वरा परम कृष्णा सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारणम। कि ईश्वरा परम कृष्णा, ईश्वर मतलब कंट्रोल, नियंता। तो ब्रह्मा जी कहते हैं ईश्वरा तो बहुत है, लेकिन परम ईश्वर एक ही है। कौन है? कृष्ण। अनादिर आदिर गोविंद, उनका दूसरा नाम है गोविंद। अनादिर आदिर, ओरिजिन ऑफ ऑल ओरिजिन, सबसे पहले वो है।
सर्व कारण कारणम, कॉज ऑफ ऑल कॉजेस, हर कारण का कारण होता है, सबका आखिरी कारण भगवान कृष्ण है, उनके ऊपर कोई नहीं। मेरा पिता है, उनके पिता है, पिता के पिता है, दादा के पिता है, सबके पिता है। ऐसे आप ऊपर ऊपर जाओ, जो आखिरी आएगा, जिसका कोई पिता नहीं, जो सबका पिता है, वो है कृष्ण। ब्रह्मा जी को परम पिता कहते हैं, उनके भी पिता है कृष्ण। सर्व कारण कारणम। तो ब्रह्मा जी खुद कहते हैं कृष्ण भगवान है। शिव जी से माता पार्वती एक बार पूछी कि आप हमेशा ध्यान में रहते हैं, समाधि में रहते हैं, किसका ध्यान करते हैं, मुझे भी बताइए, किसकी पूजा अर्चना महान है, मैं भी करूं, सबसे अच्छी किसकी पूजा अर्चना है। और भगवान शिव जी ने क्या उत्तर दिया? सर्वेषां विष्णुर आराधनाम परम, कि विष्णु की जो आराधना है, विष्णु कृष्ण एक ही है, कृष्ण की जो आराधना है वो सर्वेषां परम है, सब में से परम है। तो शिव जी कहते हैं कि कृष्ण भगवान है, ब्रह्मा जी कहते हैं कृष्ण भगवान है, शुकदेव गोस्वामी कहते हैं कृष्ण भगवान है, नारद मुनि कहते हैं कृष्ण भगवान है, सब महाजन लोग कहते हैं कृष्ण भगवान है, चतुर्थ कुमार लोग कहते हैं कृष्ण भगवान है, यमराज कहते हैं कृष्ण भगवान है, देवी देवता कृष्ण की पूजा करते हैं। जो आचार्य हैं संप्रदायों के, रामानुजाचार्य, मध्वाचार्य, विष्णु स्वामी, निम्बार्काचार्य, वे कहते हैं कि कृष्ण स्वयं भगवान है। गौड़ीय वैष्णव आचार्य हैं, चैतन्य महाप्रभु हैं, छह गोस्वामी हैं, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रघुनाथ दास गोस्वामी, रघुनाथ भट्ट गोस्वामी, गोपाल भट्ट गोस्वामी, जीव गोस्वामी, बलदेव विद्याभूषण, विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर, श्रील भक्ति विनोद ठाकुर, श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, गौर किशोरदास बाबा जी महाराज और इस्कॉन के संस्थापक आचार्य his divine grace A C Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada, इन सब ने लिखा है और कहा है कि कृष्ण भगवान है, सब भक्त लोग बताते हैं। तो गुरु साधु शास्त्र से प्रमाण मिलता है कि कृष्ण स्वयं भगवान है। और ये भगवान कृष्ण भगवत गीता में एक बहुत ही रुचिकर बात बताते हैं। वो कहते हैं भगवत गीता के चौथे अध्याय के दो श्लोक हैं जो बहुत ही फेमस हैं, सबको मालूम है। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवत भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजामि अहम परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। वो कहते हैं कि जब भी इस दुनिया में धर्म का ग्लानि होता है, धर्म कम हो जाता है और अधर्म बढ़ जाता है, तो मैं अवतार लेता हूँ, मैं आता हूँ।
और वो अवतार का क्या उद्देश्य होता है? परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृता। कि जो साधु होते हैं, जो भक्त होते हैं, जो देवी देवता होते हैं, उनकी रक्षा करने के लिए, और जो दुष्ट होते हैं, असुर होते हैं, पापी होते हैं, उनका विनाश करने के लिए वो अवतार लेते हैं। अवतार, अवतार एक संस्कृत शब्द है, इसका मतलब है वो जो ऊपर से नीचे आया। जो ऊपर से नीचे आया उसको कहते हैं अवतार। अभी आप अपने सेकंड फ्लोर से डाउन ग्राउंड फ्लोर जाओगे, उसको अवतार नहीं कहते हैं। जो ऊपर से आध्यात्मिक जगत से, स्पिरिचुअल वर्ल्ड से नीचे आता है, भौतिक जगत में आता है, उनको अवतार कहते हैं। ऐसे कई अवतार हैं। दशा अवतार मशहूर है, दस अवतार, मगर असली में अनगिनत अवतार है। ब्रह्मा जी बताते हैं अवतार का कैसे गिनना, बहुत आसान है। आप समुद्र के किनारे जाओ, सागर के किनारे, और बीच के ऊपर बैठ जाओ, आप देखेंगे लहरें आ रही हैं एक एक करके। उन लहरों को गिनो, जितने लहरें उतने अवतार। ब्रह्मा जी क्या कहते हैं? जितने लहरें उतने अवतार। अनगिनत अवतार है, गिन भी नहीं सकते। इसमें दस अवतार फेमस है, मशहूर है। दस अवतार कौन से हैं? मत्स्य अवतार, कूर्म अवतार, वराह अवतार, नरसिंह अवतार, वामन अवतार, परशुराम अवतार, राम अवतार, बलराम अवतार, बुद्ध अवतार, कल्कि अवतार। ये दस फेमस है, मालूम होना चाहिए आपको। मत्स्य, कूर्म, वराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, बलराम, बुद्ध, कल्कि। अब ये दस अवतार के लिस्ट में कृष्ण का नाम नहीं है, हालांकि वे भी आए कृष्ण बलराम जी के साथ, मगर इसमें नाम क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे आचार्य बताते हैं कृष्ण जो है वो सिर्फ अवतार नहीं है, वो अवतारी है। अवतारी मतलब सोर्स ऑफ ऑल अवतार, सोर्स ऑफ ऑल इंकारनेशन। सब अवतार जिसमें से आते हैं वो व्यक्ति जो है original supreme personality of Godhead, परम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, वो कृष्ण है।
ऐसे सब अवतार एक ही है, फर्क नहीं है, लेकिन फिर भी एक ओरिजिनल है जिसमें से विस्तार होते हैं बाकी अवतारों का। जैसे एक मोमबत्ती है मेरे पास जली हुई, उससे मैं दस मोमबत्ती जलाता हूँ। अब ये जो ग्यारह मोमबत्ती हैं सबकी रोशनी सेम है, फर्क नहीं है, सबकी शक्ति एक ही है, लेकिन एक पहली थी जिससे बाकी दस जले। उसी तरह सब अवतार एक ही हैं, अलग-अलग उद्देश्य से आते हैं, लेकिन एक पहले हैं जिससे सब चालू हुए, जिससे सब उद्गम हुए, और वो कृष्ण है। और वो नीचे आते हैं, परित्राणाय साधु नाम विनाशाय दुष्कृता, अपने भक्तों को बचाने के लिए और दुष्टों को मारने के लिए। इसमें भी असली उद्देश्य उनका है भक्तों को बचाना, क्योंकि वो भक्तों को बहुत प्रेम करते हैं। दुष्टों को मारना तो है, करते हैं वो, लेकिन वो तो बिना आकर भी कर सकते हैं। जैसे रावण या हिरण्यकशिपु को मारना है तो राम या नरसिंह के रूप में आए वो, मगर वो तो परमात्मा के रूप में रावण और हिरण्यकशिपु के हृदय में बैठे हैं, अंदर से हार्ट अटैक कर देते थे, वो मर जाते थे बीमारी के द्वारा या अर्थक्वेक के द्वारा या किसी भूकंप या बिजली के द्वारा मार सकते थे, मगर फिर भी वो नीचे आकर खुद भक्तों की रक्षा करते हैं, क्योंकि वो भक्तों को प्रेम करते हैं। मैं बचपन में कहानी पढ़ा था अकबर और बीरबल का। एक बार अकबर ने बीरबल को प्रश्न पूछा कि आपके धर्म में, सनातन धर्म जिसको हिंदू धर्म भी बोलते हैं कोई कोई, आपके धर्म में आपका भगवान कृष्ण बार बार नीचे आता है भक्तों को बचाने के लिए, ये कैसा भगवान है कि उसको आकर खुद काम करना पड़ता है? भगवान तो वो होते हैं जो बैठे रहते हैं, अपने आप सब काम होता है उनके इच्छा से, खुद क्यों काम करना पड़ता है उनको? तो बीरबल ने अकबर को कहा कि इसका उत्तर मैं कुछ दिनों बाद में दूंगा, ठीक है? तो अकबर ने कहा ठीक है। तो कुछ दिन बाद अकबर बीरबल एक बगीचे में टहल रहे थे, खुद का ही बगीचा था अकबर के महल का बगीचा, और अकबर की रानी थी अपने अकबर के पोते के साथ, छोटा सा शिशु था, गोदी में खेल रही थी, उसकी दासियां भी सामने थी, और बीच में एक तालाब था। तालाब के इस तरफ अकबर बीरबल टहल रहे थे और तालाब के उस तरफ रानी खेल रही थी अपने शिशु के साथ, पोते के साथ। कुछ देर बाद रानी अंदर चली गई और अकबर ने देखा वो छोटा जो पोता है वो दासी के पास है।
तभी अकबर का ध्यान गया, दासी खेल रही थी और वो पोता दासी के गोदी से पानी में गिर गया, तालाब में गिर गया। और अकबर तुरंत कपड़ों सहित, मुकुट सहित तालाब में कूदी मारा, तैर कर उस तरफ गया, तालाब के उस तरफ गया अपने पोते को बचाने के लिए। और जब वो उधर पहुंचा और उठाया तो देखा वो तो गुड-, गुड़िया थी, पोता नहीं था, गुड्डा था, नकली था। तो बाहर आया पूरा गीला और हैरान हो गया कि पोता किधर है। तो रानी पोते को लेके आई, बोला पोता ठीक है, सब सुरक्षित है। फिर बीरबल आया उधर और अकबर से पूछा कि जब आपने देखा, आपको ऐसा लगा, महसूस हुआ कि आपका पोता पानी में गिर गया, तो आप स्वयं क्यों कूदे पानी में? मुझे बोलते थे या मंत्री को बोलते थे या बॉडीगार्ड को बोलते थे, सेनापति को बोलते थे, सेना को बोलते थे, हम सब तो आपके साथ ही थे ना, हम सबको किसी को भी, सेनापति को बोलते थे, बॉडीगार्ड को बोलते थे, आप स्वयं क्यों कूदे? तो अकबर ने कहा अरे मेरा पोता मैं नहीं कूदूंगा, मैं क्या सेनापति का इंतजार करूंगा, यही तो प्रेम है। तो बीरबल ने कहा उसी तरह हमारे कृष्ण हैं जो हमें प्रेम करते हैं, वो इतना प्रेम करते हैं हमें कि जब वो देखते हैं कि हम किसी खतरे में हैं, किसी तकलीफ में हैं, तो स्वयं कूद कर आते हैं, स्वयं जंप मारते हैं, अवतार के रूप में आते हैं। प्रहलाद महाराज को बचाने के लिए वो नरसिंह अवतार में आए और नरसिंह अवतार आधा शरीर नर का, मनुष्य का, और आधा शरीर सिंह का, और एक खंबे से आए वो प्रहलाद महाराज को बचाने के लिए। सीता मैया को बचाने के लिए बंदरों को लेके गए लंका की तरफ, रावण और उसकी सेना के साथ युद्ध करने के लिए। गजेंद्र हाथी को बचाने के लिए स्वयं आए बिना चप्पल पहन के और उनको बचाया और मगरमच्छ को मार दिया। द्रौपदी को बचाने के लिए साड़ी के रूप में आए। तो भगवान कृष्ण अलग-अलग अवतार लेते हैं अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए और असुरों को मारने के लिए। और भी कई उद्देश्य होते हैं उनके अवतार के, वो अलग-अलग लीला करते हैं। और उनकी जो अवतार करते, अवतार की लीला होती है, भगवान तो अवतार लेकर अपना उद्देश्य, अपना मिशन पूरा करके चले जाते हैं। वो लीला पुराणों में लिखी रहती है, ग्रंथों में लिखी रहती है, और उन्हीं को सुनकर हमें भगवान के बारे में पता चलता है, उनके नाम के बारे में, उनके रूप के बारे में, उनके गुणों के बारे में और उनकी अलग-अलग लीलाओं कथाओं के बारे में। और इस तरीके से हमारा भगवान कृष्ण के ऊपर विश्वास बन जाता है, हमारा भगवान कृष्ण के साथ संबंध बन जाता है, हम भगवान कृष्ण के प्रति आकर्षित हो जाते हैं, हम भगवान कृष्ण के प्रति आसक्त हो जाते हैं और हम भगवान कृष्ण को प्रेम करते हैं। और यही भगवान को प्रेम करना, यही हमारे जीवन का उद्देश्य है। हम भगवान कृष्ण के अंश हैं, उनको हम प्रेम करते हैं तो ये हमारे जीवन की सफलता है। तो ये जो कथाएं होती हैं श्रीमद् भागवतम में, वो इसीलिए होती है कि हम उनके बारे में और जानकारी हासिल करके उनको प्रेम करें। तो भगवान कृष्ण अवतारी, अवतार तो बोल ही सकते हैं उनको, क्योंकि अवतार का बेसिक मतलब है वो ऊपर से नीचे आए। मगर उससे एक बड़ी बात है कि वो सिर्फ अवतार नहीं है, वो क्या है? अवतारी। सब अवतार उनसे आते हैं। तो ऐसे करोड़ों करोड़ों अनगिनत अवतार आते हैं ब्रह्मा जी के समय में। ब्रह्मा जी का जो जिंदगी होता है वो बहुत बड़ा होता है। ब्रह्मा जी के एक दिन को एक कल्प कहते हैं और एक कल्प में बारह घंटे का दिन होता है, बारह घंटे का रात होता है। और एक बारह घंटे के दिन में एक हजार चतुर्युग होते हैं। एक चतुर्युग मतलब चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग, चार युग। एक जो कलयुग होता है वो चार लाख बत्तीस हजार साल का होता है। जो द्वापर युग होता है इसे डबल बारह लाख साल का होता है। त्रेता युग होता है कलयुग से ट्रिपल, सोलह सत्रह लाख साल होता है। सॉरी, द्वापर युग जो होता है आठ लाख, त्रेता युग बारह लाख और सतयुग सोलह लाख सत्रह लाख का होता है। तो इतने लाखों साल के एक चतुर्युग होता है। ऐसे हजार चतुर्युग मिलकर ब्रह्मा जी का एक दिन होता है। इस एक दिन में करोड़ों सालों में एक ही बार कृष्ण आते हैं, बाकी सब टाइम उनके अवतार आते हैं। नारायण आते हैं, विष्णु आते हैं, राम आते हैं, वराह आते हैं, नरसिंह आते हैं, मत्स्य आते हैं, कुर्मा आते हैं, बुद्ध कल्कि आते हैं, वामन आते हैं।
तो ये करोड़ों अवतारों में, करोड़ों साल में एक ही बार स्वयं कृष्ण आते हैं, original supreme personality of Godhead. तो वो जो आते हैं जिसको जन्म कहते हैं, वो कोई साधारण बात नहीं है। ऐसे तो वो जन्म नहीं है जैसे हमारा जन्म होता है, उसको प्राकट्य कहते हैं। जैसे सुबह सूर्य उगता है और शाम को अस्त होता है, तो हम ये कहेंगे कि शाम को सूर्य मर गया? नहीं। या सुबह सूर्य पैदा हुआ? नहीं। सूर्य तो हमेशा होता है, रात को भी होता है, हमें दिखाई नहीं देता। एक्चुअली सूर्य का उगना और सूर्य का अस्त होना होता नहीं है, ये तो हमारे लिए है। सूर्य तो एक ही जगह पर है आसमान में, हम हिल रहे हैं इसके लिए हमको लग रहा है कि अभी उग रहा है, अभी अस्त हो रहा है। तो ये सूर्य का प्राकट्य और अप्राकट्य, अपीयरेंस एंड डिसअपियरेंस, जन्म और मृत्यु नहीं है। तो उसी तरह जैसे सूर्य हमें दिखाई देता है सुबह और शाम को फिर दिखाई नहीं देता है रात को, उसी तरह भगवान कभी दिखाई देते हैं, कभी डायरेक्ट पब्लिक को दिखाई नहीं देते। तो जब दिखाई देना शुरू होते हैं तो उनको जन्म कहते हैं, मगर है वो अजन्मा, उनका जन्म होता नहीं है। ये दिखाई देते हैं, जैसे सूर्य दिखाई देता है तो सूर्य उदय कहते हैं, तो भगवान कृष्ण दिखाई देते हैं तो हम जन्म कहते हैं, मगर वो है अजन्मा। उसी तरह जो वो कार्य करते हैं उनको कर्म कहते हैं, मगर है वो है लीला। वो जो काम करते हैं, बांसुरी बजाते हैं, माखन चोरी करते हैं, लीला है, काम है, लीला है, खेल है उनके लिए। तो ये जो जन्म है और लीला है, कर्म है उनका, ये दोनों दिव्य है। दिव्य है मतलब ट्रांसेंडेंटल, मतलब प्रकृति के परे है। प्रकृति के तीन गुण है, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, ये उनके परे है। जन्म कर्म च मे दिव्यम, उनका जो जन्म है और कर्म है वो दिव्य है। और जो व्यक्ति ये बात समझ जाता है कि उनका जन्म और कर्म दिव्य है, उसको मुक्ति प्राप्त हो जाती है। ये ज्ञान इतना महान है। तो ये ज्ञान भगवत गीता में है और श्रीमद् भागवतम में है। तो हालांकि वो अजन्मा है, फिर भी उनका जो जन्म है, दिव्य जन्म है, वो मनाते हैं पब्लिक, बहुत मनाते हैं, हर मंदिर में बनाते हैं, लाखों लोग आकर मनाते हैं रात को बारह बजे तक, और उसी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी कहते हैं।
और जैसे आज हम मनाते हैं घर घर में जन्माष्टमी, मंदिर में जन्माष्टमी, शहर में, हर देश में मनाते हैं जन्माष्टमी, उसी तरह पाँच हजार साल पहले जब भगवान कृष्ण स्वयं आए थे तभी भी वृंदावन में बहुत बड़ा जन्माष्टमी मनाया गया था। पाँच दिन का जन्माष्टमी मनाया गया था। तो वो पाँच दिन का जो जन्म है वह भगवान का जन्म का कथा है और जन्माष्टमी का प्रोग्राम है, आयोजन है, उत्सव है, वो हम ये सात दिन चर्चा करेंगे। और इसको सुनने से हम भगवान की तरफ आकर्षित हो जाते हैं। इस दिव्य लीला को सुनने से हम भी दिव्य हो जाते हैं। तो ये हमें ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए। भगवान कृष्ण के जन्म की कथा शुरू होती है भूमि देवी से, पृथ्वी देवी, धरती माँ। हम सब धरती माँ के संतान हैं, भूमि देवी के संतान हैं। समाज में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक देवता और दूसरे असुर। देवता साधु, पुण्य आत्मा, धर्म आत्मा, अच्छे लोग। असुर दानव, राक्षस, नास्तिक, बुरे लोग। तो जो व्यक्ति भगवान कृष्ण के अस्तित्व पे आस्था रखता है, भगवान कृष्ण के भक्ति के प्रति अनुकूल है, या भगवान कृष्ण की भक्ति करता है या भक्तों को मदद करता है, वो देवता। और जो व्यक्ति भगवान कृष्ण के अस्तित्व पे आस्था नहीं रखता, भक्ति में कोई आ, मदद नहीं करता, भक्तों को परेशान करता है, तकलीफ देता है, भक्तों के खिलाफ हो, असुर हो, वो असुर है। कृष्णा के खिलाफ हो, वो असुर है। असुर जरूरी नहीं, आ, कुछ लोग सोचते हैं कि दो बड़े दांत होंगे, दो बड़े सींग होंगे, काला काला चेहरा होगा, ऐसा नहीं। असुर खूबसूरत भी हो सकता है, असुर राजा भी हो सकता है, जैसे रावण था, असुर ब्राह्मण भी हो सकता है, असुर अच्छा कपड़ा पहन सकता है, थ्री पीस सूट पहन सकता है, कार में जा सकता है, और असुर सैफरन कपड़े में भी हो सकता है, ऋषि मुनि के भेष में भी हो सकता है, साधु के भेष में भी हो सकता है। जो व्यक्ति भगवान के खिलाफ है, भक्तों के खिलाफ है, भक्ति के खिलाफ है, वो असुर है।
तो ये जो ब्रह्मांड का समय है, काल चक्र है, वो युगों में विभाजित है। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग, चार युग। ऐसे ये साइकिल चलता रहता है, चक्कर चलते रहता है। तो जो सतयुग था उस समय जो देवता थे वो अद अलग लोक में रहते थे और जो असुर थे वो अलग लोक में रहते थे। दोनों शांति से रहते थे, अलग अलग। समाज में शांति था। त्रेता युग में देवता और असुर दोनों एक ही लोक में रहने लगे, लेकिन अलग अलग कॉन्टिनेंट में, अलग अलग देश में रहने लगे। जैसे भगवान राम और उनके भक्त अयोध्या में रहते थे और रावण और उनके आसुरिक लोग लंका में रहते थे। बीच में बहुत बड़ा समुद्र था, अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में रहते थे, शांति से रहते थे। जब मुलाकात हुआ तो भयंकर युद्ध हुआ रामायण का, और भगवान राम ने रावण असुर को मार दिया। द्वापर युग में दोनों देवता भक्त और असुर एक ही घर में रहते थे, एक ही परिवार में रहते थे और रोज ही झगड़ा होता था। जैसे युधिष्ठिर महाराज पांडव और दुर्योधन कौरव एक ही महल में रहते थे और बार बार झगड़ा होता था। कलयुग में देवता और असुर दोनों एक ही शरीर में रहते हैं। हमारे में दोनों चेतना का संभावना है, देवता के चेतना का संभावना है, आसुरिक चेतना का संभावना है। 24 घंटा अंदर झगड़ा चलते रहता है बुराई और अच्छाई का, और हमारे हाथ में किसको जीताना है। अगर हम अच्छे साधुओं का संग करेंगे तो हम अच्छे भक्त बन जाएंगे। अगर हम बुरे असुरों का संग करेंगे तो हम असुर बन जाएंगे। संग का रंग चढ़ता है। तो अगर मेरे ऐसे मित्र हैं जो सिगरेट पीते हैं, दारू पीते हैं और मैं पूरा दिन उनके साथ रहता हूँ, तो एक दिन मैं भी सिगरेट और दारू पीऊँगा। अगर मैं पूरा दिन जुआरियों के साथ रहता हूँ तो एक दिन मैं भी जुआ करूँगा। अगर मैं चोरों के साथ रहता हूँ तो मैं भी चोरी करूँगा। मगर अगर मैं पूरा दिन भक्तों के साथ बिताता हूँ तो मैं भी भक्ति करूँगा। वो लोग मंदिर जाएंगे तो मैं भी मंदिर जाऊंगा साथ में। वो लोग भगवान कृष्ण की भक्ति करेंगे, उनके सामने झुकेंगे तो मैं भी झुकूंगा।
तो हमें अच्छा संग करना चाहिए, साधु का संग करना चाहिए। इसीलिए जगह जगह पर मंदिर है, उस मंदिर में जाकर भगवान कृष्ण, भगवान विष्णु, भगवान राम, श्री चैतन्य महाप्रभु, इनका दर्शन करना चाहिए और भक्तों के साथ संग करना चाहिए, गीता पढ़ना चाहिए, भगवत गीता, श्रीमद् भागवतम पढ़ना चाहिए, भगवान के नाम का उच्चारण करना चाहिए। तो इससे हमारे अंदर की जो अच्छाई है वो बाहर आएगी और हम अच्छे भक्त बन जाएंगे। तो कलयुग में एक ही शरीर में दोनों देवता और असुर है, इसीलिए कलयुग में भगवान श्री कृष्ण ने बहुत आसान बना दिया है कि हर जगह पर बैठकर हम उनका नाम लेकर हमारे असुर के गुणों को ख़त्म कर सकते हैं, विनाश कर सकते हैं और हमारे अच्छे गुण जो देवता के गुण हैं उसको बढ़ावा दे सकते हैं। इसलिए कलयुग में हमें हमेशा भगवान का नाम लेना चाहिए, Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो बात द्वापर युग के अंत की है, जब भूमि देवी बहुत परेशान थी। इसलिए परेशान थी कि उसके ऊपर बहुत बोझा हो गया था, पृथ्वी माता के ऊपर बहुत बोझा हो गया था। कौन सा बोझा? बहुत पानी हो गया था समुद्र का, या पहाड़ बड़े हो गए थे, या बड़े बड़े स्काई स्क्रेपर बिल्डिंग हो गए थे। ये सब बोझा नहीं, बोझा था पाप का। पृथ्वी माता के ऊपर जितने भी प्राणी हैं वो सब उनकी संतानें हैं, मनुष्य भी, जानवर भी, पेड़ पौधे भी, मछली भी, पक्षी भी, सब। और वो सबका भरण पोषण करती है। हम सबका खाना पृथ्वी माता से आता है। जो लोग अनाज खाते हैं, सब्जी खाते हैं, फल खाते हैं, वो खेती से आता है। और अगर कोई मांस भी खाते हैं वो भी खेती से आता है, क्योंकि जिस जानवर को आप मांस खाते हैं वो जानवर तो घास खाता है ना, वो तो खेती से आता है, पृथ्वी माता से आता है, बारिश से आता है। सूर्य, बारिश और पृथ्वी माता हवा के मदद से आता है। तो सबका भरण पोषण पृथ्वी माता करती है। और आज जितना जनसंख्या है, पॉपुलेशन है, उसे डबल भी हो जाए तो पृथ्वी माता डबल खाना देगी, उसमें कमी नहीं है, उसको तकलीफ नहीं है, उसको बोझा नहीं लगता है। जैसे माँ को बच्चा पैदा हुआ तो उसको दूध पिलाएगी, अगर ट्विंस पैदा हुए, दो जुड़वा बच्चे पैदा हुए, तो दोनों को दूध पिलाएगी, ज़्यादा दूध आएगा। तो पृथ्वी माता भरपूर देती है।
ये पृथ्वी माता को बोझा तब लगता है जब एक संतान दूसरे संतान को परेशान करती है, टॉर्चर करती है, हत्या करती है, बलात्कार करती है, तकलीफ देती है। ये पाप है। माँ दोनों बच्चों को प्यार करती है, लेकिन अगर एक बच्चा जो बड़ा है छोटे को परेशान करता है, मारता है, तो माँ को गुस्सा आएगा, उसको पसंद नहीं आएगा। तो जो भी व्यक्ति बड़ा है, कोई उम्र में बड़ा है, कोई शरीर के शक्ति में बड़ा है, कोई पैसे से बड़ा है, कोई आ, नाम से बड़ा है, कोई पोजीशन से बड़ा है, कोई लीडर है, वो छोटे को मदद करना चाहिए जीवन में ऊपर आने के लिए। अपना शक्ति का उपयोग करना चाहिए कमज़ोर आदमी को ऊपर लाने के लिए। अपना शक्ति का दुरुपयोग कभी नहीं करना चाहिए कमज़ोर को दबाने के लिए। तो पाँच हजार वर्ष पूर्व द्वापर युग के अंत में एक बार ऐसा हो गया कि पृथ्वी के ऊपर बहुत सारे शक्तिशाली राजा हो गए जो अपने प्रजा को, कमज़ोर प्रजा को दबाते थे, क्रूर थे, परेशान करते थे, टॉर्चर करते थे, ज़्यादा टैक्स लेते थे, रक्षा नहीं करते थे। जैसे कंस राजा था, जरासंध था, बानासुर था, नरकासुर था, ऐसे हजारों हजारों लाखों ऐसे राजा हो गए थे जो पापी थे, जो भक्तों को परेशान करते थे, जो दुष्ट आत्माएं थे, जो साधु संतों को परेशान करते थे, प्रजा को परेशान करते थे। तो पृथ्वी माता को बहुत तकलीफ हुआ, बहुत बोझा लगा, पाप का बोझ है ये। और पृथ्वी माता कुछ कर नहीं पा रही थी, तो पृथ्वी माता गई ब्रह्मा जी के पास मदद मांगने के लिए। ब्रह्मा जी जो इस दुनिया को बनाते हैं, सृष्टिकर्ता जो सृष्टि को बनाते हैं। भगवान विष्णु जो हैं, गर्भोदकशायी विष्णु, उनके नाभि से एक कमल का फूल निकलता है और उसके ऊपर ब्रह्मा जी पैदा होते हैं और ये ब्रह्मा जी तपस्या करते हैं और भगवान कृष्ण उनको ज्ञान देते हैं और उस ज्ञान से वो ये पूरी सृष्टि बनाते हैं, ये पूरी दुनिया बनाते हैं। तो पृथ्वी माता को भी उन्होंने ही बनाया, ये सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, सब ग्रहों को उन्होंने बनाया। तो जब किसी ग्रह को किसी को परेशान हो जाए, तकलीफ हो जाए, तो ब्रह्मा जी के पास जाकर मदद मांग सकते हैं।
तो भूमि देवी गई ब्रह्मा जी के पास, गाय के रूप में गई, आंखों में आंसू लेकर ब्रह्मा जी को जाके प्रणाम किया और उनको बताया कि हे ब्रह्मदेव, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे ऊपर बोझा बढ़ गया है, बहुत सारे ऐसे राजा हैं जो असुर हैं, जो जनता को, प्रजा को परेशान करते हैं, शोषण करते हैं, टॉर्चर करते हैं, हैरान करते हैं, रक्षा नहीं करते, और ऐसा मेरे संतान जो हैं, प्रजा जो हैं, वो बहुत तकलीफ़ में है, तो आप कुछ कीजिए। तो ब्रह्मा जी ने जब ये बात सुना और पता चला उनको कि ये कंस है, बानासुर है, नरकासुर है, जरासंध है और इतने सारे असुर हैं, तो ब्रह्मा जी समझ गए ये तो मैं नहीं कर पाऊँगा मदद, मैं पृथ्वी माता को मदद नहीं कर पाऊँगा, ये लोग बहुत शक्तिशाली हैं। तो ब्रह्मा जी तुरंत शिव जी को संपर्क किए, इंद्र, चंद्र, वरुण, वायु, अग्नि, अन्य देवी देवताओं को संपर्क किए कि पृथ्वी माता का ये समस्या है। तो सबने कहा कि हम तो ये नहीं कर पाएंगे, ये जटिल समस्या है, क्योंकि कंस बहुत शक्तिशाली है, वो इंद्र की सेना को भी जीत चुका है, नरकासुर बहुत शक्तिशाली है, वो देवताओं को जीत चुका है, बानासुर बहुत शक्तिशाली है, वो उसको भी कोई हरा नहीं सकता, शिवजी भी उसके ऊपर कृपा किए हुए हैं क्योंकि वो शिवजी का भक्त है, जरासंध भी बहुत शक्तिशाली है। तो ब्रह्मा जी ने भूमि देवी को कहा, शिव जी को कहा, इंद्र, चंद्र, वरुण, वायु को कहा कि चलो हम जाते हैं भगवान विष्णु के पास, वही हमारे पालनहार हैं, वही इस समस्या का हल कर सकते हैं। और ब्रह्मा जी, शिव जी, भूमि देवी और अन्य सब देवता इंद्रों, इंद्र भगवान के सहित, इंद्र देव के सहित सब पहुंच गए विष्णु के जगह पर। श्वेत द्वीप, श्वेत द्वीप नाम की जगह है जहाँ पर क्षीरोदकशायी विष्णु विराजमान है। तीन पुरुष अवतार है, महाविष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु, क्षीरोदकशायी विष्णु। महाविष्णु जो ये ब्रह्मांड को बनाते हैं, गर्भोदकशायी विष्णु जो ब्रह्मा को बनाते हैं, और क्षीरोदकशायी विष्णु जो परमात्मा के रूप में हमारे हृदय में विराजमान है और हर कण में विराजमान है, वही इस दुनिया को पालते हैं। वो श्वेत द्वीप में दूध का सागर है, ओशियन ऑफ मिल्क। जैसे हमारे को अनुभव है कि खारे पानी का सागर है, इंडिया में है, भारत में है और भी देश में है, खारे पानी का सागर, salty water, ocean of salty water. तो अलग अलग लोकों में अलग अलग प्रकार का सागर है। कहीं पर दूध का सागर है, कहीं पर मीठे पानी का सागर है, कहीं पर मैंगो जूस का सागर है, कहीं पर लिकर दारू का सागर है। अलग अलग जगह पर अलग अलग प्रकार के सागर है, अलग अलग प्रकार के मौसम है, अलग अलग प्रकार के एनवायरनमेंट हैं, जगह है, अलग अलग प्रकार के लोग हैं। तो श्वेत द्वीप में दूध का सागर है जिसमें अनंत शेष की शैया पर क्षीरोदकशायी विष्णु विराजमान है और माता लक्ष्मी उनकी सेवा कर रही है। तो सब देवी देवता ब्रह्मा शिव के सहित, इंद्र के सहित, भूमि देवी के सहित उस सागर के तट पे पहुंचे। वो भगवान क्षीरोदकशायी विष्णु से मिल नहीं सकते, बस दूर से बातचीत कर सकते हैं। तो वो तट पर पहुंचकर क्षीरोदकशायी विष्णु भगवान विष्णु को प्रार्थना किए। पुरुष सूक्त प्रार्थना होती है जो मंदिरों में भगवान के लिए गाते हैं। तो इंद्र, ब्रह्मा, शिव वो सब पुरुष सूक्त प्रार्थना पाठ कर रहे थे, जिसमें वो भगवान विष्णु जो पुरुष हैं उनका गुणगान कर रहे थे। ये प्रार्थना में बहुत शक्ति होती है। हमें समझना चाहिए कि जब हम मंदिर जाते हैं, भगवान कृष्ण को प्रार्थना करते हैं, तो वो हमारी प्रार्थना सुनते हैं और वो हमारी प्रार्थना समझते हैं और हमें आशीर्वाद देते हैं। तो ऐसे धर्म के कार्य में, प्रार्थना में, पूजा में, नाम उच्चारण में श्रद्धा होना चाहिए, फेथ होना चाहिए। तो जब हमें श्रद्धा होती है तो हम अपना जीवन सफल बनाते हैं धर्म के काम करने से। प्रार्थना किसी पत्थर को नहीं कर रहे हैं, हम भगवान को कर रहे हैं। साक्षात भगवान मूर्ति के रूप में उधर मौजूद होते हैं मंदिर में। तो हमें ये ध्यान देना चाहिए। जैसे एक मंदिर है जिसका नाम है साक्षी गोपाल। भगवान गोपाल की मूर्ति थी वृंदावन में, और वहाँ पर दक्षिण भारत से दो ब्राह्मण आए थे दर्शन करने के लिए। एक बुजुर्ग ब्राह्मण था और एक जवान ब्राह्मण था। और जवान ब्राह्मण ने बुजुर्ग ब्राह्मण की बहुत सेवा किया। तो बुजुर्ग ब्राह्मण बहुत खुश होकर जवान ब्राह्मण को कहा कि मैं बहुत खुश हूँ, मैं अपने बेटी का विवाह आपके साथ करूँगा। तो जवान ब्राह्मण ने कहा कि आप तो बहुत बड़े ऊंचे खानदान से हो, बहुत अमीर हो, मैं तो गरीब हूँ, तो ऐसे विवाह तो संभव नहीं है।
तो उस बुजुर्ग ब्राह्मण ने कहा कि नहीं नहीं, मेरी खुद की बेटी है, मैं जिसको चाहिए दे सकता हूँ, और आप भले ही बड़े ख़ानदान से नहीं हो, गरीब हो, लेकिन आप बहुत अच्छे भक्त हो, शुद्ध भक्त हो, तो मैं अपना बेटी का कन्यादान करूँगा। और ये गोपाल जी का जो मंदिर है, इसमें गोपाल जी की मूर्ति के सामने मैं वचन देता हूँ आपको। फिर वो वापस आ गए अपने अपने घर में, गांव में। लेकिन वो बुजुर्ग ब्राह्मण, जवान ब्राह्मण को कुछ बोल नहीं पाया, क्योंकि उसके घर वाले मना कर दिए कि आप ऐसा मत करो, ऐसे बहुत लंबी कहानी है। फिर विवाद हो गया गांव में। तो जवान ब्राह्मण ने कहा कि आपने तो गोपाल के सामने कसम लिया है। तो गांव के पंचायत ने कहा कि अगर गोपाल आकर विटनेस करते हैं, गवाही देते हैं, तो हम मान्य करेंगे कि आप सही बोल रहे हैं। तो जवान ब्राह्मण वापस वृंदावन गए, भगवान की मूर्ति के सामने प्रार्थना किया कि हे गोपाल जी, आपके सामने उस ब्राह्मण ने वचन दिया था कन्यादान का, लेकिन अभी वो बोल रहा है कि उसको याद नहीं है, सब लोग मेरे को झूठा समझ रहे हैं, तो आप आकर साक्षी दीजिए, आप आकर गवाही दीजिए। शुद्ध ब्राह्मण भगवान को प्रार्थना कर रहा है। एक दो बार ऐसा प्रार्थना किया तो भगवान ने उसको कहा कि देखो आप जाओ उधर और वहाँ पर मुझे याद करना, सब ठीक हो जाएगा। बोला नहीं नहीं, आप खुद आकर गवाही दीजिए, आप चलिए मेरे साथ। तो गोपाल जी ने कहा अरे आपको मालूम है क्या, मैं मूर्ति हूँ, मूर्ति कभी चलती है क्या? तो ब्राह्मण ने कहा कि अगर मूर्ति बोल सकती है तो चल क्यों नहीं सकती? If you can talk then you can walk. तो गोपाल जी हार गए और उसके पीछे पीछे चल पड़े गवाही देने के लिए, और गांव में पहुंचे और गवाही दिया और उसका कन्यादान हुआ, शादी हुआ। तो ये भगवान की मूर्ति है, लेकिन भगवान साक्षात है, वो पत्थर नहीं है। और जब हम प्रार्थना करते हैं श्रद्धा से तो हमें फल प्राप्त होता है। तो उसी तरह इन्होंने देखा नहीं भगवान को, लेकिन वो प्रार्थना किए। लेकिन ऐसा हुआ उस समय पुरुष सूक्त प्रार्थना के बाद भी कोई जवाब नहीं आया। तो ब्रह्मा जी खुद समाधि में बैठे और समाधि में बैठकर अंदर से ही भगवान विष्णु को उन्होंने संपर्क किया। ये ओरिजिनल वायरलेस टेक्नोलॉजी है। अंदर से हृदय से भगवान कृष्ण विष्णु को संपर्क किया और बातचीत किया और भगवान को समस्या बताया और भगवान ने उत्तर दिया।
फिर समाधि से बाहर निकलकर वो देवताओं को अनाउंस किए, शिवजी, भूमि देवी, इंद्र, चंद्र सबको अनाउंस किए कि मेरा विष्णु से बात हो गया और भगवान विष्णु ने कहा है कि भूमि देवी की समस्या उनको पहले से ही पता है। जरासंध, कंस, बानासुर, नरकासुर, पूतना, बकासुर, अघासुर, तृणाव्रत, शक्तासुर, प्रलंबासुर, इन सब असुरों के बारे में उनको पहले से ही पता है। और भगवान विष्णु ने कहा है कि स्वयं कृष्णा, कृष्णस्तु भगवान स्वयं, स्वयं कृष्णा धरती पर आने वाले हैं कुछ दिनों में, और उनके साथ बलराम जी आएंगे, अनंत शेष, योगमाया जी आएगी, और वो भूमि देवी की मदद करेंगे, असुरों का विनाश करेंगे और साधुओं की रक्षा करेंगे। परित्राणाय साधु नाम विनाशाय दुष्कृता, स्वयं भगवान कृष्ण आने वाले हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो सब देवी देवता है वो यदुवंश के अलग-अलग परिवारों में और उनके रिश्तेदारों में पैदा हो जाओ और वहाँ पर अपना परिवार बनाओ, ताकि जब भगवान आए तो आपका सहयोग प्राप्त हो, उनके मिशन में आपकी सेवा प्राप्त हो। यदुवंश में वो आने वाले हैं, उनके पिता होंगे वसुदेव, तो उनके आजू-बाजू गांव में आप लोग पैदा हो जाओ। तो ये देवता है, जब भगवान नीचे आते हैं अवतार के रूप में, तो ये देवता लोग भी जो शुद्ध भक्त हैं वो नीचे आते हैं अलग-अलग परिवार में, ताकि भगवान की सेवा करें, उनके उद्देश्य में उनको मदद करें। तो ये ब्रह्मा जी को अंदर से ज्ञान प्राप्त हुआ कृष्ण से, विष्णु से, और उन्होंने वो देवताओं को दिया। इसको परंपरा सिस्टम कहते हैं, गुरु परंपरा सिस्टम, कि कृष्ण से ज्ञान आता है ब्रह्मा जी के पास, ब्रह्मा जी से ज्ञान जाता है नारद मुनि के पास, नारद मुनि से ज्ञान आता है व्यासदेव के पास, व्यासदेव के शिष्य हैं मध्वाचार्य, और ऐसा नीचे आता है श्रील प्रभुपाद जी के पास, his divine grace A C Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada, जो इस्कॉन के संस्थापक आचार्य हैं, फाउंडर आचार्य हैं कृष्णा भावनामृत संघ के, और उन्हीं के लिखी किताबों से हम ये कथा कर रहे हैं। तो ये प्रमाणिक ज्ञान है जो परंपरा में आ रहा है। ज्ञान प्रमाणिक होना चाहिए, गुरु शिष्य परंपरा में आना चाहिए। कोई भी व्यक्ति अब माँ के पेट से निकलकर गुरु नहीं बनता है कि मुझे बहुत ज्ञान है मैं गुरु बनता हूँ, मैं बहुत किताब पढ़ा हूँ मैं गुरु बनता हूँ। नहीं, ये सब बोगस है। असली गुरु वही होता है, असली शास्त्रों का वक्ता वही होता है जो परंपरा में अपने गुरु से सीखा है, और उसी परंपरा में उसके गुरु ने सीखा है, और उसके गुरु ने सीखा है, उसके गुरु ने सीखा है, ऐसे वो जाता है भगवान कृष्ण तक। इसको संप्रदाय कहते हैं।
तो ब्रह्मा जी ने उसी परंपरा में देवताओं को ज्ञान दिया। देवता लोग बहुत खुश हो गए कि कृष्ण स्वयं आ रहे हैं और हमें सेवा का मौका दिया है कि हम भी नीचे जाकर अलग-अलग परिवार में पैदा होकर, पुण्य आत्मा के परिवार में पैदा होकर जब कृष्ण आएंगे तो उनके मिशन में, उनके उद्देश्य में सहायता करेंगे। भूमि देवी भी बहुत खुश हो गई। वो समझ गई अभी मेरा समस्या का हल हो जाएगा, क्योंकि कृष्ण आएंगे, असुरों को मारेंगे और मेरी परेशानी दूर हो जाएगी। कृष्ण का एक नाम है अच्युत। अच्युत मतलब वो व्यक्ति जिसका कभी गलती नहीं हो, जो कभी गलती नहीं करता, इनफैलिएबल, हमेशा सही काम करते हैं, हमेशा उनका काम सफल होता है, उनसे कोई गलती या चूक नहीं होता है, अचूक होता है उनका काम। तो भूमि देवी बहुत खुश हो गई कि मेरे समस्या का भी हल हो जाएगा। इधर यदुवंश के जो अभी राजा थे उनका नाम था शूरसेन। शूरसेन वो मथुरा राज्य में राजा थे, मथुरा उनकी राजधानी थी। यदुवंश को मथुरा पसंद है क्योंकि मथुरा में भगवान कृष्ण लीला करते हैं। आज भी मथुरा में बहुत सारे यदुवंश के यादव हैं। यादव, यादव कहाँ से आए? यदुवंश से आए। तो अलग-अलग स्थिति है, बहुत साल हो गए। तो शूरसेन राजा थे मथुरा के और उनका पुत्र था वसुदेव और यदुवंश के लीडर थे। और जो भोज वंश था उनके लीडर थे उग्रसेन, उनका बेटा था कंस। और उग्रसेन का भाई था देवक और उनकी बेटी थी देवकी। तो ऐसा हुआ कि शूरसेन का बेटा वसुदेव और देवक की बेटी देवकी, इन दोनों का विवाह हुआ। यदुवंश और भोजवंश, इन दोनों का विवाह हुआ। और पहले राजा लोग विवाह बहुत धूमधाम से करते थे, कन्यादान बहुत धूमधाम से करते थे। और दोनों राजा है, राजकुमार और राजकुमारी है, वसुदेव और देवकी, उनका बहुत धूमधाम से विवाह हुआ, गाना बजाना हुआ, फूलों से सजावट हुआ और बहुत सारे मेहमान आए और बहुत सारा पकवान खिलाया गया, प्रसाद खिलाया गया।
तो ऐसा बहुत धूमधाम से विवाह हुआ। और विवाह में देवकी के पिता ने खुश होकर बहुत सारा दहेज में देवकी के साथ भेजा था। हाथी भेजे थे, घोड़े भेजे थे, रथ भेजे थे, सुंदर कन्याएं भेजी थी दासियां बनकर, और बहुत सारा धन, कपड़ा, जेवर, बहुत कुछ भेजा था। पहले ऐसा होता था, डाउरी दहेज वगैरह देते थे खुश होकर, जबरदस्ती नहीं मांगा जाता था, खुश होकर देते थे कन्यादान के साथ। और पहले ऐसी प्रथा थी कि जब विवाह हो जाता है और दुल्हन ससुराल जाती है अपने पति के साथ, तो उसका भाई भी उसके साथ जाता है, कुछ दिन रहता है उसके साथ, ताकि उसको नया नया तकलीफ नहीं हो, क्योंकि घर का याद आता है, ये नया घर में एडजस्ट करना है, तो भाई जाता था उसका मदद करने के लिए। तो जब वसुदेव का विवाह हो गया देवकी के साथ और वो वापस वसुदेव देवकी को लेके जा रहा था अपने घर पे, तो देवकी के साथ कंस भी गया, जो उसका कजिन भाई था, जो उसका भाई था, और कंस देवकी को बहुत प्रेम करता था। कंस इतना प्रेम करता था देवकी को कि कंस ने कहा कि मैं खुद रथ चलाऊंगा। हालांकि सारथी था, लेकिन कंस खुद रथ चला रहा था। देवकी वसुदेव दुल्हा दुल्हन रथ के ऊपर विराजमान थे और रोड पर पूरा प्रजा भरा हुआ था, अच्छे अच्छे कपड़े पहने थे और संगीत वाद्य बज रहे थे और करताल बज रहे थे, मृदंग बज रहे थे, डमरू बज रहे थे और बहुत सारे गाने गा रहे थे। सब लोग बहुत खुश थे, पूरा शहर सजा हुआ था और कंस भी बहुत खुश था, देवकी खुश थी, वसुदेव खुश थे। कंस सेवा कर रहा था अपने बेटी बहन का, इतना प्रेम है उसको। तो जब ऐसे कंस जा रहा था वसुदेव के घर पे, वसुदेव और देवकी को लेकर, कि अचानक बादलों के पीछे से आवाज आया, आकाशवाणी। आकाशवाणी मतलब रेडियो नहीं, आकाशवाणी मतलब बादलों के पीछे से देवता छुप कर बात करते हैं। कौन बोल रहा है दिखाई नहीं देता है, क्या बोल रहा है वो सुनाई देता है। आकाश की वाणी मतलब आकाश ने बोला, किसने बोला मालूम नहीं, छुपे हुए देवता होते हैं। तो अचानक आकाशवाणी हुआ, आवाज आया जोर से और बातचीत हुआ, अनाउंसमेंट हुआ। क्या? ए मूर्ख कंस, जिस देवकी को तुम लेके जा रहे हो उसी का आठवां बेटा तुम्हारी मृत्यु का कारण बनेगा। कंस को मूर्ख बोल दिया और भविष्यवाणी किया कि देवकी का आठवां बेटा तुमको मारेगा। कंस डर गया बहन है उसकी, लेकिन फिर भी कंस इतना क्रूएल था, क्रूर था, क्योंकि वो असुर था ना। तुरंत देवकी का बाल पकड़ के खींचा और अपना तलवार निकाला देवकी को मारने के लिए। देखिए कितना क्रूर था कंस। अभी तक तो देवकी की सेवा कर रहा था, खुद सारथी बन चुका था, रथ चला रहा था, देवकी को उसके नए घर में छोड़ने जा रहा था, और जैसे ही उसने सुना उसके मृत्यु के बारे में, इतना आसक्त था अपने शरीर से कि तुरंत देवकी को दुश्मन समझ के उसके बाल खींचे, उसको तकलीफ दिया और तलवार निकाला देवकी को मारने के लिए। ये क्रूर होते हैं असुर लोग, ऐसे ही होते हैं। जैसे हिरण्यकशिपु इतने बड़ा असुर था कि वो अपने पाँच साल के बेटे प्रहलाद को मार रहा था, उसकी हत्या करना चाहता था, बार बार कोशिश करता था। ये असुर होते हैं जो अपने ही रिश्तेदार में लोगों को मारते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। ये सब स्वार्थी होते हैं, ईर्ष्यालु होते हैं, हिंसक होते हैं, गुस्सैल होते हैं, अहंकारी होते हैं और खुद के बचाव के लिए, खुद के भलाई के लिए, खुद की इच्छा पूर्ति के लिए वो अपने रिश्तेदारों को, स्त्रियों को, बच्चों को, ब्राह्मण को, ऋषि मुनि को, भक्तों को, गाय को, बुजुर्ग लोगों को भी मारने में चूकते नहीं है। ऐसे तो शास्त्र में बताया गया है कि पांच को हमेशा रक्षा करना चाहिए। कौन पांच को? स्त्री, बच्चा, बुजुर्ग, गाय, ब्राह्मण। याद रखिए ये पांच। कौन पांच? स्त्री, बच्चा, बुजुर्ग, गाय, ब्राह्मण। इनकी रक्षा करना चाहिए। इन पांच से गलती भी हो गया तो माफ कर देना चाहिए, सजा नहीं देना चाहिए। कभी गाय से गलती हो गया, दूसरे की खेती में घुस के खा लिया तो उसको मारना नहीं चाहिए। कभी बच्चे या स्त्री से गलती हो गया, या बुढ़ापे में बुजुर्ग से गलती हो गया, या ब्राह्मण से गलती हो गया तो इनको सजा नहीं देना चाहिए। लेकिन असुर लोग इतने हिंसक होते हैं, इतने स्वार्थी होते हैं, इतने घमंडी होते हैं, इतने गुस्सेल होते हैं, इतने ईर्ष्यालु होते हैं कि इनको भी परेशान करते हैं। रावण ऋषि मुनियों को मारता था, हिरण्यकशिपु भक्तों को, देवताओं को मारता था, अपने बेटे को मारता था, और अभी कंस अपने बहन को मार रहा है, स्त्री को मार रहा है। दुर्योधन भी द्रौपदी को परेशान किया, नी वस्त्र देखने का कोशिश किया।
तो वसुदेव जो अभी नया नया पति बना है देवकी का, दूल्हा जो है, वो हैरान हो गया कि ये मेरा कंस जो साला है, देवकी का भाई है, कितना क्रूर है, अपने ही बहन को मार रहा है, जवान बहन को शादी के दिन। शौक हो गया वो। और वो भक्त है, जिम्मेदार है, भक्त जिम्मेदार होता है, वो समझ गया मुझे किसी तरह अपने पत्नी को बचाना चाहिए। उसने ये नहीं सोचा कि ये तो अभी तक मेरे घर पे भी नहीं आई, इसकी बहन है, जो करे करे, मैं क्यों बीच में जाऊं, नहीं तो मुझे मारेगा। तुरंत तो कंस को रुका, रोका, बोला कंस रुक जाओ, मत मारो अपने बहन को, एक स्त्री की हत्या करके क्या फायदा होगा आपको, एक स्त्री की हत्या नहीं करना चाहिए, किसी क्षत्रिय ने स्त्री के ऊपर हाथ नहीं उठाना चाहिए। और आप इतना डर क्यों रहा है मृत्यु से? मृत्यु तो आने ही वाली है, सबकी आने वाली है। जो व्यक्ति पैदा हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है, और जो मर गया उसका जन्म निश्चित है। जन्म और मृत्यु ये तो चक्कर चलते रहता है। कोई भी व्यक्ति बोल नहीं सकता है कि मेरा कभी मृत्यु नहीं होगा। जन्म के बाद मृत्यु निश्चित है, मृत्यु के बाद जन्म निश्चित है। और कंस, मृत्यु तो हमारा रोज हो रहा है। अगर मेरा आयु सत्तर साल का है और हर साल एक एक साल बढ़ता है तो मैं एक्चुअली मृत्यु के करीब जा रहा हूं। अगर मेरा आयु बीस साल है और अगले साल इक्कीस हो जाता है, तो मैं जब बीस साल का था तो सत्तर से पचास कम था, पचास और बाकी है। जब इक्कीस साल का हो गया तो उनचास और बाकी है, तो मैं मृत्यु के करीब गया ना। लेकिन फिर भी लोग हैप्पी बर्थडे मनाते हैं। अरे मरने वाला है ये, मरने के करीब जा रहा है ये, और हम हैप्पी बर्थडे मना रहे हैं। तो जब जब समय आगे बढ़ता है, साल आना आगे बढ़ता है, दिन आगे बढ़ता है, हम मृत्यु के करीब जा रहे हैं। हम रोज मर रहे हैं, हम रोज मर रहे हैं। तो मृत्यु तो सबकी निश्चित है, कोई ऐसा बोल नहीं सकता कि मेरी मृत्यु नहीं होने वाली। और मृत्यु शरीर की होती है, आत्मा की नहीं होती है। ये शरीर के अंदर आत्मा है जो असली व्यक्ति है। ये शरीर तो सिर्फ कपड़ा है। जैसे एक व्यक्ति में, जिंदा व्यक्ति में और एक मृतक शरीर में क्या फर्क है? आत्मा का फर्क है। मान लो किसी के घर पे मृत्यु हो जाए और आप जाओ उनके घर पे, तो क्या देखोगे कि शरीर बिस्तर पर है और चारों तरफ रिश्तेदार जमा हुए हैं, रो रहे हैं कि मेरा बेटा मर गया, मेरे पति मुझे छोड़ के चले गए, हमारे पिता चले गए, सब लोग रो रहे हैं।
तो आप जाओ पत्नी के पास, बोलो आप क्यों रो रही हो? वो बोलेगी मेरा पति मुझे छोड़ के चला गया। तो आप बोलो नहीं, आपका पति तो ये रहा बिस्तर पे। बोला नहीं नहीं। बोला हाँ ये आपका पति, देखो सब कुछ तो है, व्हाट इज मिसिंग, कुछ कमी तो नहीं है। दो आँख है, दो हाथ है, दस उंगली है, दो पैर है, उसमें दस उंगली है, बाल है, नाक है, किडनी है, लीवर है, हार्ट है, पेट है, कुछ कमी तो है ही नहीं, सब कुछ है, दांत है, जीभ है, कान है। कल इसका जो वजन था और आज इसका जो वजन है दोनों सेम है, एक ग्राम भी कम नहीं है। जिंदा शरीर और मरा हुआ शरीर सेम वजन, कम कमी नहीं है। तो पत्नी क्या कहेगी, नहीं नहीं नहीं, ये मेरा पति नहीं है, ये मेरे पति का शरीर है, पति तो सुबह ही छोड़कर चला गया। अरे कौन चला गया, व्हाट इज मिसिंग? वो है आत्मा। पूरा जीवन पत्नी सोचा ये मेरा पति है, आज बोलती ये मेरा पति नहीं है, इसके अंदर कोई था जो मेरा पति मुझे छोड़ के चला गया। मरने के बाद मालूम पड़ा कि मेरा असली पति ये शरीर नहीं है, उसके अंदर कोई जीव था, कोई आत्मा था। हम क्यों मृत्यु का इंतजार करें, हमें आज ही समझ जाना चाहिए कि इस शरीर के अंदर एक आत्मा है जो असली व्यक्ति है। और जैसे ही शरीर के ऊपर हम कपड़ा पहनते हैं और रोज़ सुबह कपड़ा निकाल कर दूसरा पहनते हैं और कुछ महीने बाद फटा हुआ कपड़ा फेंक कर नया खरीद के पहनते हैं, उसी तरह आत्मा शरीर बदलता है। जैसे हम पुराने वस्त्र उतार के नए वस्त्र पहनते हैं, उसी तरह आत्मा पुराना शरीर उतार कर नया शरीर पहनता है। तो जब नया शरीर आत्मा को मिलता है उसको कहते हैं जन्म, और जब पुराना शरीर आत्मा छोड़ता है तो उसको कहते हैं मृत्यु। तो जन्म मृत्यु शरीर को होता है, आत्मा को तो नहीं होता। आत्मा तो हमेशा शाश्वत रहती है, आत्मा का विनाश नहीं होता है, आत्मा का टुकड़ा नहीं होता है, आत्मा जल नहीं सकती, आत्मा को काट नहीं सकते, आत्मा का नाश नहीं कर सकते। आत्मा तो हमेशा रहता है, शरीर बदलते रहता है, आत्मा में तो बदल परि, परिवर्तन नहीं होता। ये तो हमारा भ्रम है। जब हम लोगों को देखते हैं छोटे आयु से बड़े हो रहे हैं, फिर बूढ़े हो रहे हैं, तो हमको लगता है कि बदल रहे हैं, मगर वो बदलते नहीं है। आत्मा नहीं बदलता है, सिर्फ शरीर, बाहर का शरीर बदल रहा है, व्यक्ति तो वही है ना। जैसे रात को हमें दिखता है चंद्रमा और रोज़ बदलते रहता है, अमावस्या आती है नहीं दिखता है, फिर धीरे धीरे बदलता है, पूर्णिमा आती है, तो चंद्रमा बदल रहा है क्या? नहीं, चंद्रमा तो वही एक है आकाश में, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। हमको दिखाई नहीं दे रहा है, हमको परिवर, परिवर्तन दिखाई दे रहा है। चंद्रमा में परिवर्तन नहीं हो रहा है, हमको छाया के कारण कम ज़्यादा दिखाई दे रहा है, अमावस्या पूर्णिमा दिखाई दे रहा है।
उसी तरह शरीर में परिवर्तन हो रहा है, कपड़ा बदल रहा है, व्यक्ति तो वही है, अंदर आत्मा तो वही है। तो जो शरीर एनीवे मरने वाला है, रोज मर रहा है, बदल रहा है, पुराने वस्त्र का क्या दुख। तो वसुदेव कंस को समझा रहा है कि आत्मा का ज्ञान होना चाहिए और आत्मा अमर है, आत्मा का मृत्यु नहीं होता है, शरीर का मृत्यु होता है, तो उसमें हमें दुख नहीं होना चाहिए। देखिए, ये बहुत बड़ा आत्मज्ञान वसुदेव कंस को दे रहा है, मगर कंस के पल्ले नहीं पड़ा। कंस फिर भी गुस्से में था, कंस फिर भी देवकी को मारना चाहता था, कंस का मन शांत नहीं हुआ। ऐसे असुर होते हैं, अच्छा ज्ञान दो, अच्छा एजुकेशन दो, अच्छा शिक्षा दो, फिर भी वो क्रोधित होते हैं। कभी-कभी एक कहावत में कहते हैं कि मूर्खों को आप सलाह दोगे तो वो और गुस्सा हो जाएंगे। अच्छी सलाह दे रहे हैं उनके भलाई के लिए, लेकिन फिर भी वो गुस्सा होते हैं। तो वसुदेव थोड़ा परेशान हो गए, सोचने लगे कि मैं इतना ज्ञान दे रहा हूँ, इतना अच्छा अच्छा सलाह दे रहा हूँ, इतना शिक्षा दे रहा हूँ, इतना आत्मज्ञान का बात कर रहा हूँ, फिर भी इसको समझ में नहीं आ रहा है। ऐसे भी लोग होते हैं। लेकिन वसुदेव ने सोचा मुझे कुछ तो करना चाहिए, देवकी को बचाना चाहिए, ये मेरा कर्तव्य है, मुझे प्रयत्न तो करना चाहिए, मुझे अभी से नहीं सोचना चाहिए कि मैं हार गया कंस के सामने। और अगर आकाशवाणी सच है तो देवकी बचने ही वाली है, देवकी का बेटा होने ही वाला है, और वो बेटा आठवां बेटा कंस को मारने ही वाला है। अगर आकाशवाणी सच है तो हंड्रेड परसेंट बचने वाली है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं कोशिश नहीं करूं, मुझे अपना कोशिश करना चाहिए और मेरा कर्तव्य, मेरा कोशिश करने के बाद अगर मैं सफल नहीं भी हुआ तो जो भगवान की इच्छा। देखिए, कर्तव्य परायण व्यक्ति का विचार है ये। एक तो अपना कर्तव्य करना चाहिए। अगर मालूम है मैं फेल होने वाला हूं, असफल होने वाला हूं, फिर भी अपना कर्तव्य करना चाहिए, ये धर्म है। और दूसरी बात, अगर मालूम है काम एनीवे होने वाला है, इसका मतलब नहीं कर्तव्य नहीं करो। देखिए, दोनों बातें। घर में मेहमान आता है, शायद मालूम है पानी नहीं पिएगा क्योंकि बहुत बार आया है, कभी नहीं पिया, फिर भी अपना कर्तव्य पूछना, पानी पिएंगे, खाना खाएंगे, कर्तव्य करना चाहिए, भले ही फेल हो जाए।
और दूसरा हमको मालूम है, जैसे कोई भिखारी है, रोज़ कहीं ना कहीं खा लेता है, आज भी खा लेगा, मैं नहीं दूंगा तो भी मरेगा, थोड़ी खा लेगा, लेकिन फिर भी अपना कर्तव्य हमारे सामने भूखा है तो उसको खिलाना चाहिए। हम नहीं खिलाएंगे तो मरेगा नहीं, कोई और खिलाएगा उसको। भाई सही बात है, ये ये सही बात है, खा लेगा वो, लेकिन हमारा कर्तव्य हमारे सामने भूखा है तो खिलाना चाहिए। तो अपना धर्म करना चाहिए, अपना कर्तव्य करना चाहिए, कभी अपना कर्तव्य कैंसिल नहीं करना चाहिए। दो प्रकार का पाप होता है, एक होता है करने वाला, sin of commission, committed sinful activity, पाप किया। एक होता है छोड़ने वाला, सिन ऑफ ओमिशन, अपना कर्तव्य नहीं किया। जैसे महाभारत में जब द्रौपदी को दुशासन साड़ी खींच रहा था तो दो प्रकार का पाप हुआ। एक तो दुशासन ने पाप किया, सिन ऑफ कमीशन, उसने पाप किया, द्रौपदी का साड़ी खींचा, एक स्त्री के कपड़े को हाथ लगाया, पाप है ये। भीष्म पिताना में पितामह ने भी पाप किया। कौन सा पाप किया? उन्होंने साड़ी खींचा नहीं, वो चुप रहे, सिन ऑफ ओमिशन, उन्होंने अपना ड्यूटी ओमिट किया, अपना कर्तव्य ओमिट किया, अपना ड्यूटी नहीं किया, अपना कर्तव्य नहीं किया। वो खड़े होकर प्रोटेस्ट नहीं किए, चुप रहे, बोले नहीं कि ये गलत हो रहा है मत करो, या राजा को बोले नहीं कि गलत हो रहा है इसको रोको, उनका काम है राजा को सलाह देना। तो दुशासन ने भी पाप किया, सिन ऑफ कमीशन, और भीष्म पिता नाम पितामह ने भी पाप किया, सिन ऑफ ओमिशन, अपना कर्तव्य नहीं किया, वो बोले नहीं। दोनों को कर्म लगा, दोनों को पाप लगा। तो अपना कर्तव्य करना चाहिए, डरना नहीं चाहिए या सुस्त नहीं होना चाहिए। तो वसुदेव हमें सिखा रहे हैं। तो वसुदेव सोचे कि कंस को किसी तरह शांत करना है, और सोचे कि पहले किसी तरह देवकी बच जाए, फिर बच्चों को बचाने का सोचूंगा मैं। देवकी बच जाए तो ही तो बच्चे होंगे, और बच्चे होंगे तो हम सोचेंगे। तो इसके लिए वो थोड़ा मुस्कुरा कर, हालांकि अंदर बहुत परेशान और दुखी था कि उसका साला ऐसा है, लेकिन खुश करने के लिए मुस्कुराकर कंस का प्रार्थना किया और कंस का गुणगान करने लगे कि कंस, आप तो बहुत धार्मिक व्यक्ति हो, पुण्य आत्मा हो, भोजवंश के हो, अच्छे खानदान के हो, उग्रसेन आपके पिता राजा है, बात बहादुर हो, और सोचो, एक स्त्री को आप हत्या कर रहे हो, वो भी जो आपकी बहन है, और वो भी उसके शादी के दिन आपका नाम खराब हो जाएगा। ये बात कंस को थोड़ी जची। देखिए, पहले जब आत्मा का ज्ञान दिया कंस को नहीं जचा, लेकिन अभी जब उसके फायदे का बात किया तो उसको जचा। ऐसे स्वार्थी असुर होते हैं। तो उसने कहा, कंस, उस, उसी के शादी के दिन अपने बहन को, एक स्त्री को मार रहे हो, ये अच्छी बात नहीं है। और आप देवकी को क्यों मार रहे हो? देवकी तो आपको नहीं मारने वाली, देवकी से तो आपको खतरा नहीं है। देवकी का संतान, वो भी आठवां संतान आपको मारने वाला है। मैं वसुदेव आपको वचन देता हूं कि देवकी के हर संतान मैं आपको लाके दूंगा, आप देवकी को छोड़ दो। अभी वसुदेव का वचन मतलब बहुत भारी बात था। वसुदेव एक सत्यनिष्ठ व्यक्ति था, एक सत्यवादी व्यक्ति था और अपने वचन के ऊपर हमेशा कायम रहता था। ये पूरे जनता को मालूम था कि वसुदेव के मुंह से कभी झूठ नहीं निकलता है। कंस को भी मालूम था और कंस को विश्वास हो गया वसुदेव के ऊपर, उसने देवकी को छोड़ दिया। देखिए, एक क्रूर असुर वसुदेव के ऊपर भी विश्वास करता है क्योंकि वसुदेव हमेशा सत्य बोलते हैं। सत्य इतना बड़ा धर्म है, ईमानदारी इतना बड़ा धर्म है कि एक असुर भी विश्वास करता है एक साधु के ऊपर। इसके लिए हमेशा ईमानदारी से कार्य करना चाहिए, सत्य बोलना चाहिए, झूठ कभी नहीं बोलना चाहिए। अगर मैं आकर आपको कुछ झूठ बोलूं तो आपको पसंद है? नहीं, बिल्कुल पसंद नहीं, हमारा रिश्ता खराब हो जाएगा। तो आपको कहां से लाइसेंस मिला झूठ बोलने का कि मुझे आकर कोई झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन I am okay, मैं झूठ बोल सकता हूं सबको। James Bond zero zero seven licence to kill, तो आपको क्या लाइसेंस है झूठ बोलने का? नहीं, किसी को नहीं है। तो झूठ बोलकर सफलता हासिल करना, झूठ बोलकर अपना कार्य सिद्ध करना, झूठ बोलकर अपनी इच्छा पूरी करना, झूठ बोलकर लोगों को बेवकूफ़ बनाना, ऐसा नहीं करना चाहिए। सत्य बोलना चाहिए। सत्य बोलने से रात को शांति से नींद आता है, झूठ बोलने से शांति से नींद नहीं आता है। झूठ अधर्म है, बोझा है, पाप है। कहते हैं धर्म के चार पैर होते हैं, एक स्वच्छता, दूसरा तपस्या, तीसरा दया और चौथा सत्य, सच बोलना।
और कलयुग में तीन पैर टूट चुके। कौन से तीन पैर टूट चुके? दया टूट चुकी और स्वच्छता शौच टूट चुका और तपस्या टूट चुका। बस एक पैर बाकी बाकी है, वो है सत्य, ट्रूथफुलनेस, सच बोलना। उसको भी हम तोड़ेंगे तो धर्म तो समाप्त हो जाएगा, अधर्म रहेगा। दुनिया में अधर्म होगा तो हमारे आने वाली पीढ़ी बहुत मुश्किल में जिएंगे, हमारे बच्चे मुश्किल में जिएंगे। इसलिए कभी बेईमानी नहीं करना चाहिए, कभी धोखा नहीं देना चाहिए, कभी अपने फायदे के लिए झूठ नहीं बोलना चाहिए। इतना सत्य बोलना चाहिए, ऐसा सत्य बोलना चाहिए कि लोग हमारे बात पे आसानी से विश्वास करें। वसुदेव ऐसा व्यक्ति था, वो जो बोलता था अपना वचन पालन करता था। उसने कंस को कहा कि कंस, देवकी से आपको खतरा नहीं, देवकी के आठवें बेटे से खतरा है। मैं प्रॉमिस करता हूँ, वचन देता हूँ कि देवकी के सब संतानों को मैं आपको दे दूंगा। कंस को ये बात जची, वसुदेव पे विश्वास आया उसको, और उसने देवकी को छोड़ दिया। और वसुदेव देवकी को लेकर अपने महल में चले गए। कंस अपने महल में चला गया। अभी बाद में देवकी को पहला संतान हुआ, पहला पुत्र हुआ। और वसुदेव अपने वचन के इतने पक्के हैं कि वो पहला पुत्र लेकर कंस के पास गए। देखिए, एक साधु व्यक्ति ऐसा है, कितना भी तकलीफ हो वो अपना कर्तव्य करता है। वसुदेव अपने पुत्र को डेफिनेटली प्रेम करते हैं, इस पे कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो अपना वचन निभाना चाहते हैं, अपना धर्म निभाना चाहते हैं। ये एक साधु का पहचान होता है कि उसको त्याग भी करना पड़ते पड़े तो करता है, लेकिन अपना वचन का पूरा होता है। तो तकलीफ है, फिर भी वसुदेव अपना छोटा बच्चा लड़का मालूम होते हुए कि कंस इसकी हत्या करेगा, जाकर वो कंस को दिया। कंस हैरान हो गया कि वसुदेव इतना महान व्यक्ति है, एक पिता है, फिर भी अपने छोटे शिशु को लेके आया मेरे पास, जानते हुए कि मैं इसकी हत्या करूंगा। इस बात से कन को थो, कंस को थोड़ा दया आ गया। देखिए, वसुदेव इतना महान भक्त है कि उसको देखकर और उसका व्यवहार को देखकर कंस जैसा असुर भी पिघल गया। दुनिया में बहुत असुर हैं और उनका हृदय परिवर्तन करने का एक ही तरीका है कि वो भक्त के संग में आएंगे। जैसे ऋषि वाल्मीकि पहले बहुत बड़े डाकू थे, लोगों की हत्या करते थे। नारद मुनि जैसे महान भक्त के संग में आकर इतने महान ऋषि बन गए कि उन्होंने रामायण लिखा, और वो रामायण जो उन्होंने लिखा भगवान राम के आने के पहले लिखा, मतलब पूरा राम का कहानी उनको होने के पहले पता हो गया। मृगारी एक असुर थे, मृगारी एक शिकारी थे और वो जानवरों को आधा मार के खुश होते थे, मगर नारद मुनि के संपर्क में आकर वो इतने महान वैष्णव बन गए, हिंसक शिकारी इतना अहिंसक बन गया कि एक चींटी को भी मारना नहीं चाहता था जब वो चलता था या जब वो दंडवत प्रणाम करता था नारद मुनि को। तो भक्ति में इतनी शक्ति है कि वो हमारा हृदय परिवर्तन कर सकता है। समाज में आज हम देखते हैं जवान लड़के लड़की कॉलेज में जाते हैं, बहुत बुरी आदतें हो जाती हैं। पहले 50-30 साल पहले स्कूलों में सबसे बुरी आदतें क्या होती थी? लेट आना, चॉकलेट खाना, च्युइंगम चबाना या बेंच पे च्युइंगम चिपका देना, होमवर्क नहीं करना, क्लास में टीचर जब बोर्ड पे लिखे तो बात करना, ये स्कूल के प्रॉब्लम्स थे। आज क्या स्कूल के प्रॉब्लम्स हैं कि बच्चे स्कूल में सिगरेट पीते हैं, दारू पीते हैं और स्त्रियों के साथ सेक्स करते हैं। अमेरिका में गन लेके आते हैं स्कूल में, ड्रग्स लेके आते हैं, मोबाइल लेके आते हैं, पोर्नोग्राफी देखते हैं। देखिए 30 साल पहले क्या समस्या थी और आज क्या समस्या है। इसका मतलब ये स्कूल का विकास हो रहा है, इसका मतलब ये शिक्षा का विकास हो रहा है? नहीं, उल्टा जा रहा है, गलत जा रहा है। आज माँ बाप डरते हैं कि हमारे बच्चे बड़े होकर कॉलेज जाएंगे, यूनिवर्सिटी जाएंगे तो बिगड़ जाएंगे। अरे शिक्षा के स्थान में जा रहे हैं, शिक्षा से एक चरित्र बनता है, इसलिए तो शिक्षा दी जाती है कि व्यक्ति चरित्र बने, अच्छा नागरिक बने। लेकिन डरते हैं जाने के लिए, क्यों? क्योंकि वो शिक्षा सही नहीं मिल रही है। अगर किसी का चरित्र बनाना है तो उसको एक भक्त के संपर्क में आना चाहिए, उसको श्रीमद् भागवतम पढ़ना चाहिए, उसको भगवत गीता पढ़ना चाहिए, उसका हृदय परिवर्तन हो जाएगा। उसको भक्ति करना चाहिए, हरिनाम करना चाहिए। तो कंस का हृदय थोड़ा परिवर्तन हुआ, थोड़ी उसको दया आई और उसने वसुदेव को कहा कि आप बहुत महान हो, आप साधु पुरुष हो, आप अपना वचन निभाने के लिए अपने संतान को, अपने पहले पुत्र को लेके आए, लेकिन मुझे इस पुत्र से डर नहीं है, मुझे आपके आठवें पुत्र से डर है, इसको आप वापस लेके जाओ, ये नहीं चाहिए मुझे। देखिए वसुदेव ने अपना वचन पूरा किया तो ऐसा हुआ, तो वसुदेव खुश हो गया, लेकिन हैरान भी हो गया और वो वापस आया, लेकिन अभी भी उसको विश्वास नहीं हो रहा था। उसको पता था, हालांकि कंस का मन थोड़ा बदल गया, दयालु हो गया, लेकिन उसके ऊपर विश्वास नहीं किया जाता। एक असुर के ऊपर विश्वास नहीं कर सकते, ये सही बात है। एक स्वार्थी व्यक्ति के ऊपर विश्वास नहीं कर सकते क्योंकि वो कभी भी पलट सकता है।
और वो वापस आया। उसी दिन नारद मुनि आए कंस के पास और उन्होंने कंस को एक कहानी सुनाई, काल नेमी की कहानी, जो हम अगले एपिसोड में सुनेंगे। धन्यवाद। Hare Krishna.